कुझ नाम दिया गया है परिक्षे नंदी द्वार बना गौध द्वार बना और यह गेट है सिय द्वारी अरे सब्सक्राइबर जो पीपल का पेड़ है उसको भी बैधरीं तरीके से सजाया गया है लाइटिंग किया गया है कुझ मैं स्टेज की तरफ लेकर चलता हूं काफी सरे लोग पहले से ही पहुंच गए है और अभी यह जो टेज है और स्टेज के जश्ट से सामने में यह सब जो चेयर लगाई गई है यह वी आईपी लोगों के रपर प्रोजेक्टर लगाए गया पंखा लगाए गया जहां पर अभी भगवान शंकर की प्रतिमा को ला लिया नमस्कार जय जोहार स्वागत है आप सभी का हमारे इस नए व्लोग में आज मैं आप लोगों एक बर फिर से ले कर आ गया हूँ जहां पर प्रदीप मिस्रा जी का सिव महापुरान कथा होने वाला है उस ग्राउंड में और आज देखने वाले हैं कितना परसें तैयारी हु हुगा है तैयारी किस प्रकार से बनाया जा रहा है क्योंकि कल दोपाहर एक बज़े से साम को चार वे तक पंडित प्रदीप मिस्रा जी का जो सिव महापुरान कथा है वो स्टार्ट हो जाएगा तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यहां पर एंट्री गेट बनाया तो देख सकते हैं बहुत सारे यहां पर बोर्ड वेकरा सब लगे हुए हैं और इसके अलावा आपको दूसरे दूसरे एंट्री गेट की तरफ ले कर चलता हूं यहां पर नंदी द्वार बनाया गया है और यह जो आपको बाहर में बहुत सारे गाड़ी दिखाई दे रहे ह यह मेरे कहां से करल यहां पर नहीं रहेगा पार्किंग का अलग से बवस्ता किया गया है अलग जगहां पर पार्किंग बनाया गया है यहां देखिए नंदी द्वार बनाया गया है तो सभी जो एंट्री गेट है उसको अलग-अलग नाम दिया गया है काफी सारे लोग बह और कि आते जा रहे हैं और देखी सकते हैं बhnut ही बड़े एक स्काहित है है पंडित प्रदीप मिश्राजी किसी महापुराण तक होने आन्ला है अभी एक ही गेट को खोला गया है लागी देख सकते हैं बेहदी खुबसूरत तरीके से सजाया गया है और बहार में ये सब पोस्टल पगरा लगा हुआ है नौ नमंबर से तेरह नमंबर दोहजार बाइस दोपहर एक बजे से साम को चार बजे तक दही हांडी मादान हनुमान मंदिर गोडिहारी रायपूर इस सब एड्रेस लिखा हुआ है और खानेपिनी की वेवस्था जो है वंडारे की वेवस्था असकिया गया है यह गेट के पास आख चुके हैं और यह गेट है सी दवार इसको सी दवार नाम दिया गया है अंदर आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं यहां की क्या कुस्त तहियारिया है तो यह है सी दवार देखे से अब अंदर आएंगे पुरा तयारी चल रहे है टेदा राइड सेट में पुलीस सहयातक येंद रहा है और अपे-कलीची किस्तक यूद्धर के अरे सब्सक्राइबर भॉड मिलते जा रहे हैं कि सबस्क्राइबर भाई लूग मिलते जा रहे cater जैसे आप अंदर आएंगे पुरा तयारी हो वी चुका है कि सब मेट वेकर बिछा दिया गया है और बड़ा सवाई यह सब लगाया गया है बहुत ही बैतरी तरीके से साथ ही साथ उधर पूरा चेयर वेकर रखा गया है और स्टेज कहां पास बनाया गया है मैं आपको ले कर चलता हूं वागी देखिए अभी से ही लोग आ गया है यहां पर तयारियों को देखने के लिए और बीच में जो पीपल का पेड़ है उसको भी बैतरी तरीके से सजाया गया है लाइटिंग किया गया है और लोगों का भीड आम देखिए पूरा आज ही से ही भीड हो गया है और दूर-दूर से लोग पहुंचते जा रहे हैं यह आपको मैं स्टेज की तरफ लेकर चलता हूं और दिखाता हूं वहां पर किस तरह से तयारी की गई है देखिए बहुत ही बड़े एरिया में इसको बनाया जा रहा है और यह सब पंखे वेगर सब लगाया जा रहे हैं ह हमारे चैनल के सब्सक्राइबर भाई लोग भी मिलते जा रहे हैं यहां वहाले एरिया में स्टेज बनाया गया है और वह जो सामने आपको दिखाई दे रहा है वहां पर बनाया गया स्टेज बाकी देख सकते हैं पूरा पंखे वेगरा की पूरी व्यवस्ता है यह सब बॉ अले से पहुंच गये हैं और अपना-पना वैवस्ता कर लिये हैं अब मैं आपको स्टेज के विल्कुल फ्रंट में लेकर आ गया हूं जहां पर सजाया जा रहा है और जहां से पंडित प्रदीप मिश्रा जी सिव महापुरान कथा का वाचन करेंगे और देख सकते हैं बहुत ही जादा बड़े छेत्र पर इसको बनाया जा रहा है और मुझे लगता है कि यह भी कम पढ़ जाएगा क्योंकि प्रदीप मिश्रा जी के जो सिव महापुरान कथा है उसमें बहुत सारे लोग आते हैं अलग अलग जगाओं से बहुत जादा शंख्या में बहुत किया जा रहा है और अभी यह जो सजावट के काम है पूरा रात बर चलने वाला है और कल दोपहर एक बज़े से शाम को चार बज़ तक शिव महापुरान कथा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा तो यहां पर स्टेज है और स्टेज के जश्ट सामने में यह सब जो चे है और इसको ब्लॉग चार पांट छे साथ ऐसा नाम दिया गया है एक से लेकर पूरा उधर नौदस तक पूरा यह वी आई पी आला एरिया है तो यहां पर हमारे चैनल के सब्सक्राइबर भिया मिले है इनसे मिलके बहुत अच्छा लग रहा है विया आपका नाम क्या है है पंडित जी महापुरान कथा वाचन करते रहेंगे और लोग उनको सामने से नहीं देख पाएंगे तो उनके लिए दूर से देखने के लिए यहां पर प्रोजेक्टर भी लगाए गया है देख सकते हैं जगा जगा पर प्रोजेक्टर लगाए गया है पंखा लगाए गया ह यहां पर भी प्रोजेक्टर है जो लोग पास से नहीं देख पाएंगे वो लोग दूर से ही स्क्रीन पर देख सकते हैं और बहुत ही बैतरीन तरीके से यहां पर सजावट किया जा रहा है साथ यह जो जगह है उसको और भी बढ़ाने के लिए इधर और भी अभी काम चली रह रहा है और भाई पास दिनों तक चलने वाला है सिव महापुरान कथा तो जबर दस्त महल रहेगा आप जहां कहीं से भी यह वीडियो देख रहे हैं आप यहां पर आईए देखिए भाटा पारा में हुआ था और सेकेंड टाइम अपने रायपूर 36 गण में हो रहा है तो ब बिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक ले जैहिन जै भारत जैशतिसगर्ड हर हर महादेव तो बाई पेड को देखिए यार कितना खुश्चुरा सजाय गया है पुरा लाइटिंग है लाइटिंग इसमें भी और जब ठाम होगा अंदेरा होगा उसके बाद यह देखने लाइक रहेगा वाकि आप इधर पुरा माहल देखिए लोगों का अभी सही बेड लगते जा रहा है काफी दूर दूर से लोग पहुंसते जा रहे हैं और यहां पर अपना वैबस्ता ढूंड रहे हैं वाकि देखिए कि इस प्रकार से तयारी है कि शिव महापुरान कथा इ अब यह पूर पंडाल मैंने आपको गुमा दिया है आकि देखे मुर्ति लाए जा रहा है भगवान शंकर का तो यहां पर अभी भगवान शंकर की प्रतिमा को ला लिया गया है और नंदी द्वार से अंदर ले जाए जा रहा है जहां पर सिव महापुरन कथा होगा अंदर में वहां पर इस्थापना किया जाएगा भगवान शंकर की मुर्ती को